दोस्तों, बचपन में हम जिन चीज़ों से डरा करते थे उनमें कुत्ते और अंधेरे के साथ चुड़ैल और डॉक्टर साहब भी शामिल थे। डॉक्टर साहब की कड़वी कसीली दवाओं और गोलियों के साथ जो चीज़ सबसे ज़्यादा डराती थी वो थी इंजेक्शन। उसे हम अपने बचपन में सुई कहते थे। इतना डर तो हमें कभी मास्टर साहब के मौला बख्श यानी छड़ी से भी नहीं लगा जितनी डॉक्टर साहब की सुई देखकर हमें कपकपी चढ़ती थी। एक दफ़ा बड़ा दिलचस्प वाक़या हुआ। हुआ कुछ यूं कि हम बीमार हो गए। बीमार तो हम बचपन में अक्सर हो जाते थे, लेकिन स्कूल से छुट्टी फिर भी नहीं करते थे। अम्मा हमें लेकर डॉक्टर साहब के पास गईं। नाम था उन डॉक्टर साहब का अब्दुल अजीज। वो बड़े रोबदार डॉक्टर थे। कभी कभार हंसा करते थे और जब हंसते तो ज्यादा डरावने मालूम होते थे। खैर, काफी इंतजार के बाद हमारी बारी आई। अम्मा ने हमारी बीमारी के बारे में बताया और ये भी कहा कि ये दुबला बहुत है, कोई ऐसी दवा दीजिए कि ये मोटा हो जाए। डॉक्टर साहब ने ये सुनकर पीठ मोड़ ली और अल्लाह जाने क्या करने लगे। अलबत्ता हमें कुछ कुछ अंदाज़ा था कि डॉक्टर साहब जब मुंह मोड़ कर बैठ जाते हैं तो ये सुई लगाने की तैयारी होती है। डॉक्टर साहब ने मुंह मोड़े मोड़े ही कहा कि फौरी तौर पर मोटा होने का एक आसान तरीक़ा तो ये है कि एक साथ बहुत सारे कपड़े पहन लिए जाएं। ये कहकर वो ज़ोर से हंसे और मुड़े और हंसते हंसते हाथ हमारी तरफ बढ़ाया। उनके दूसरे हाथ में सुई यानी इंजेक्शन बिल्कुल तैयार था, लेकिन वो हमें उस वक्त सुई नहीं भाला नजर आ रहा था। लगता था कि डॉक्टर साहब के हाथ में तलवार है और वो हमारी गर्दन मारने आ रहे हैं। लेकिन हम भला कहाँ उनके हाथ आने वाले थे। उनके पुराने सारे इंजेक्शन हमें अच्छी तरह से याद थे। बस फिर क्या था, हम तड़प कर उछले, उछल कर तड़पे। डॉक्टर साहब और अम्मा ने हमें पकड़ने की कोशिश की, लेकिन हम उनके हाथ से चिकनी मछली की तरह फिसल गए और आओ देखा न ताओ, सर पर पाँव रख कर भागे। चप्पलें भी वहीं रह गईं। जब होश आया तो हम अपनी नानी अम्मा के घर पहुंच चुके थे। हमारी ननिहाल डॉक्टर साहब के क्लिनिक से करीब थी। हमारे दो मामू नानी अम्मा के साथ रहा करते थे। सहन में हमारे मामू के लड़के और लड़कियां खेल में मसरूफ थे। हमने उन्हें सारा किस्सा सुनाया। फिर नानी अम्मा की तरफ चले और बच्चे एक जुलूस की सूरत में हमारे पीछे पीछे। एक बच्चा भागकर आगे गया और नानी अम्मा को बता दिया कि रऊफ डॉक्टर की सुई से भागकर यहाँ आ गया है। हमारी नानी अम्मा, अल्लाह उन्हें जन्नत नसीब करे, हमसे बहुत प्यार किया करती थीं। उन्होंने हमें अपने पास बिठाया और बोली, ये अमीना यानी हमारी माँ का नाम है, ये अमीना आ जाए तो उसे डांटती हूँ। बच्चे को डरा डरा कर हलकान कर दिया है, हाथ पाँव तो देखो बर्फ़ की तरह ठंडे हो रहे हैं। फिर हमें पानी पिलाया और कहा कि जाओ खेलो। अब हमने खुशी के मारे छलांगें मारनी शुरू कर दी और अपने मामूजाद भाई बहनों के साथ खेलने लगे। कुछ ही देर के बाद अम्मा भी हमारी चप्पलें हाथ में उठाए हमें ढूंढती हुई आ गईं। उन्हें भी पता था कि ये और कहाँ जाएगा, मुल्ला की दौड़ मस्जिद तक। लेकिन वो ये देखकर हैरान रह गई कि मरीज साहिब बच्चों के साथ कुदकुड़े लगा रहे हैं। मगर इससे पहले कि वो हमें कुछ कहती, नानी साहिबा ने अपना हुक्म सुना दिया। कहने लगी कि अब ये बिल्कुल ठीक हो गया है, इसे किसी सुई की जरूरत नहीं है। इस तरह सुई से हमारी जान बची और लाखों पाए। लेकिन एक और डॉक्टर साहब भी थे, उनका हाल भी आपको सुनाते हैं। वो बड़े होशियार थे। जब किसी बच्चे को सुई लगानी होती तो पहले अपने कंपाउंडर यानी दवा बनाने वाले मुलाजिम को आवाज देते और उसे इशारा करते। वो बच्चों को इस तरह से पकड़ लेता जैसे कसाई बकरों को ज़िबह करने से पहले जकड़ता है, और उसके बाद डॉक्टर साहब बड़े इत्मीनान से अपना काम दिखा जाते। ये डॉक्टर साहब अपने दवाखाने के बिल्कुल सामने एक इमारत की पहली मंजिल पर रहते थे। जब कोई मरीज ना होता तो ये खाली बैठकर मक्खियां मारने की बजाय अपने घर चले जाते। जैसे ही कोई मरीज आता, कंपाउंडर उन्हें फौरन इतला देता। इतला देने का तरीका बहुत दिलचस्प हुआ करता था। ना कोई आवाज लगाता, ना किसी को कानों कान खबर होती। तरीका ये होता था कि कंपाउंडर साहब एक छोटा सा आईना लेकर धूप में खड़े हो जाते और उसका अक्स डॉक्टर साहब के घर की खिड़की पर डालते। वो फौरन समझ जाते और उसी हाल में यानी धारीदार पजामा पहने हुए, चप्पल घसीटते हुए, हाँफते कांपते तशरीफ ले आते। कोई सत्तर के पेटे में होंगे, हाथ कांपते थे, लेकिन इंजेक्शन लगाने के बहुत शौकीन थे। मरीज को कोई सी शिकायत क्यों ना हो, इंजेक्शन जरूर लगाते थे। बुखार तो बड़ी चीज है, नजला, जुकाम और खांसी का भी कोई मरीज उनके दवाखाने से सुई लगाए बगैर निकल नहीं सकता था। हमारी तो खैर जान ही उनका जिक्र सुनकर निकल जाती थी। अल्लाह का करना क्या हुआ कि कुछ अरसे के बाद उनका दवाखाना बंद हो गया, जाने कहीं और चले गए या अल्लाह को प्यारे हो गए। जब हम कुछ बड़े हो गए तो डॉक्टरों के पास अकेले जाने लगे। आप ये ना समझ लीजिएगा कि हमें डॉक्टरों के पास जाने का बहुत शौक था या बीमार होना हमारा मशगला। बस ये कि हमारे जिस्म की गाड़ी चलते चलते अचानक पंक्चर हो जाती थी। क़िबला हकीम मोहम्मद सईद साहिब ये सतरें पढ़ेंगे तो ज़रूर फरमाएंगे कि मियाँ पेट को अनाड़ी की बंदूक की तरह भरने का यही नतीजा होता है। अनाब शनाब खाने से बचो और बाकायदगी से वर्जिश किया करो। हमदर्द नौनिहाल में उनके मशवरे पढ़कर हमने अपनी सेहत ठीक कर ली है।
और अब हम बहुत कम बीमार होते हैं। बस कभी कभार साल में एक दो दफ़ा दफ्तर से छुट्टी करने को जी चाहता है तो ज़रा सी बीमारी को बढ़ा चढ़ा कर बताते हैं और लेट जाते हैं। खैर, लेकिन अभी तो बचपन का किस्सा चल रहा था। हाँ, तो क्या बात हो रही थी, खुद याद आया। जब हम ज़रा बड़े हुए तो डॉक्टर के पास अकेले जाने लगे और एक डॉक्टर हमने ऐसा भी ढूंढ निकाला था जो सुई लगाता ही ना था। हम बस उसके पास जाते थे। नाम था उनका शेख नज़ीर अहमद। मौसूफ की आदत थी कि दवाखाने पहुंचते ही उन सारे मरीजों को एक साथ एक कमरे में बुला लेते थे जो उनके मुंतज़िर होते थे। फिर धड़ाधड़ नुस्खे लिखते जाते थे। नज़रें कागज़ पर होती थीं और इससे पहले कि मरीज अपना पूरा हाल बताते, डॉक्टर साहब नुस्खा लिख कर फारिग हो जाते और एक बड़ी खूबसूरत मुस्कुराहट के साथ फरमाते कि ठंडा पानी मत पीना और चावल, दही और खट्टा मत खाना, बीस रुपए दे दो। इसके बाद अगले मरीज की तरफ हाथ बढ़ाते और उंगलियां उसकी नब्ज पर रख देते और कलम कागज पर फर्राटे भरने लगता। लेकिन आदमी बहुत अच्छे और नेक इंसान थे। सबसे मुस्कुरा कर बात करते और मरीज चाहे कुछ भी कहे मुस्कुराते रहते और चेहरे पर एक नूरानी सा इत्मीनान नजर आता था। मर्ज चाहे किसी को कुछ भी हो, हर एक को एक सी ढेरों ऊदी ऊदी नीली नीली पीली पीली गोलियां और कैप्सूल दिया करते थे। अलबत्ता आधा मर्ज तो उनकी मुस्कुराहट से ही जाता रहता और बाकी आधा एक वक्त की दवा से। एक दिन हमने उनसे कहा कि डॉक्टर साहब, पहले मेरा हाल सुन लीजिए फिर नुस्खा लिख लीजिएगा। लेकिन उनका हाथ चलता रहा और मुस्कुराहट बिखरती रही। जब उन्होंने नुस्खा हमारी तरफ बढ़ाया तो इससे पहले वो कुछ बोलते, हमने कहा कि ठंडा पानी नहीं पीऊंगा और चावल, दही और खट्टा नहीं खाऊंगा। जवाब में वही प्यारी सी मुस्कुराहट मिली। काश दुनिया के सारे डॉक्टर ऐसे हो जाएं, मुस्कुराने वाले, सुई ना लगाने वाले। दोस्तों, ये थी कुछ bachpan ki yaadein। आप भी कुछ बचपन की ऐसी खट्टी मीठी यादें कमेंट सेक्शन में हमारे साथ शेयर ज़रूर कर दें। वीडियो पसंद आई हो और पुराना दौर आपको भी याद आ गया हो और किसी डॉक्टर का इंजेक्शन याद आ गया हो तो ये वीडियो दूसरे लोगों के साथ भी शेयर कीजिएगा, क्या पता कि उन्हें भी नानी याद आ जाए। अब आने वाली वीडियो तक अपने मेज़बान qadir bux kalhoro को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।